रसोई गैस की महगाई का असर अब भारती जनता पार्टी यानि की बीजेपी की रैली में भी दिखने लगा है ये तस्वीरे यूपी के हापुड के गड़मुक तेश्वर में हुए बीजेपी के रास्ट्री अध्यक्ष जेपी नड़ा के भाषन के बाद की है जहाँ पर जेपी नड़ा की जनसभा हुई वहाँ बीजेपी नेताओं ने बड़े बड़े होडिंग्स और बैनर लगवाई थे जिन पर लाखों रुपए खर्च किया गया था जनसभा खत्म होने के बाद कुछ लोग होडिंग्स को उखाड़ते हुए नजर आए महिलाओं ने मैदान में लगे सारे होडिंग्स तोड़ डाले और उस होडिंग्स को तोड़ कर उससे निकली लकडियों को बटोरती नजर आई क्योंकि इन ही लकडियों से उनके घर का चूला जलता है वहां मौजूद महिला का कहना था कि मजदूर आदमी है किराय के मकान में रहते हैं सिलेंडर एक हजार रुपए महंगा है इसलिए उसे भरवा नहीं सकते कुछ और महिलाई भी होडिंग्स से लकडि निकालती हुई वहां पर नजर आई जब इन से पूछा गया कि ये लकडि क्यों लेकर जा रही है तो उन्होंने बताया कि सिलेंडर बहुत महिंगा है हमें दुबारा नहीं भरवा सकते इसे कुछ यहां से सहारा हो जाएगा ये लकडि घर में खाना बनाने के काम आएगी क्योंकि इससे च जर्छास नाइन से से लेंडर है आपके बास से लंडर हजार का हो रहा से लंडर होने की वज़े से आप लकडि लेकर जा रही है तो आप इस जो वोड़िंग लगे है हिन हो तो तो वह तो वह जो तोड़ा है मतलब अब महंगाई का असर भाचपा की रैली में भी साफ साफ दिखने लगा लोग होर्डिंग्स के जरिये ही अपने चूले की आग को जलाई रखने की कोशिस कर रहे हैं इस वीडियो के सामने आने के बाद ये साफ है कि भाचपा राज में पड़ी महंगाई की मार से आम जन खास करके गरीब तपके के लोगों की भूखे मरने की नौबत आ चुकी है अब उनके घर का चूला तक जलना मुश्किल हो चुका है भाचपा राज में ये है आम जन के साथ साथ गरीबों की हालात गरीबों को उजवला योजना की तहट निश्चुलक गैस कनेक्शन दिया गया कनेक्शन लेने के लिए होड मची थी लेकिन जब गैस एजनसी पर कनेक्शन लेने गए लोग तो पता चला कि वर्तमान में गैस कनेक्शन मुफ्ट मिल रहा है वही कमपनी लोन मद में 16-1700 रुपे रिफिल के दोरान सबसीडी ना दे करके कनेक्शन का दाम वसूल लेगा ये थी मुफ्ट उजवला हर घर गैस योजना की सच्चाई अब लपी जी की बढ़ती कीमतों ने महिलाओं को गैस चुलहा बंद करने पर विवश्च करके चुलहा फूखने के कगार पर ला दिया है शुरुवाती दोर में कनेक्शन पर रिफल के दोरान बहुत से बहुत 497 रुपए तक खाते में सबसीडी आती थी वही अब कम जादा होते होते अब 60 रुपए सबसीडी खातों में भेजा जा रहा है महंगाए की मार के कारण सिलंडर 923 रुपए हो गये है अब गरीबों के सामने रसोई गयस की बढ़ती कीमतों के कारण सिलंडर भरवाना मुश्किल होता जा रहा है क्यूंकि इनकी कमाई भी 1000 रुपए नहीं होती है जिसकी एक तस्वीर यहां भाचपा के रैली में देखने को मिली जेपी नड़ा के सभा में लाखों के लगे होडिंग्स को लोगों ने तोड़ डाले महिलाए इस होडिंग्स को तोड़ कर अपने घर का चूला जलाने का इंतजाम करते दिखाए दी लेकिन अब भी ये सरकार को शर्म नहीं आएगी खुद के राज में महंगाई की मार मोदी सरकार को दिखाई नहीं दे रही जबकि 2013 में यही नरिंद्र मोदी थे जिन्होंने महंगाई को लेकर के एक बयान दिया था जिसमें कहा था कि गरीब के घर में चूला नहीं जल रहा बच्चे आसू पीते हैं रात रात में रोते हैं लेकिन यही अपने राज में मोदी जी को गरीवी के आसू नहीं दिख रहे इनके राज में महंगाई से बेवस होकर मरते गरीब और अब मध्यमवर्गे लोग जो की गरीवी रेखा के नीचे पहुँच रहे हैं वो दिखाई नहीं पड़ता अपने राज में यह सरकार अंदी और बहरी दोनों ही हो चुकी है भारत में महंगाई चिंता का सबब बनती जा रही है लगतार बढ़ती महंगाई से लोगों के घर का बजट बिगड़ गया है नौबत अब यहां तक आ गई है कि लोग सभाओं से लकडी चुन करके एक बार फिर से चूला फूखने को मजबूर हो गया है बेरो रिपोर्ट दवी पेन टीवी